पहली बार ऐसा हुआ है कुछ लोग जो सोकल Hetubadi बोलते हैं अपने आप को, वो भगवान में विश्वास नहीं करते हैं, वो सिर्फ विज्ञान को विश्वास करते हैं। जब एक डॉक्टर भी कोई ऑपरेशन थिएटर में जा रहा है तो भगवान के ऊपर छोड़कर विज्ञान को अपना अ, कर्म मानकर जाता है, तो उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अमेरिका के एक बहुत बड़े कार्डियोलॉजिस्ट थे और उन्होंने, उनके पास एक केस आया और उस केस में वो लिखा हुआ है कि हाउ मेडिसिन रिएक्ट, एक किताब है उनकी, वर्ल्ड फेमस किताब है। वो कभी नहीं मानते थे, वो ईश्वर विश्वर कुछ नहीं, वो अपना सर्जरी का उनसे बड़ा एक्सपर्ट कोई नहीं था। वो जब सर्जरी करते थे ब्लड नहीं निकलता था, माने बॉडी नस नहीं कटती थी, सो फाइन सो एक्सपर्ट। और उन्होंने जब जिसको देखा उसका उन्होंने बोल दिया, उसके फैमिली को बताया कि ninety ninety nine percent is no hope, but I am since my duty I am going. तो जब गया तो वो कॉन्शसनेस में था वो आदमी, तो वो ईश्वर को याद कर रहा था। तो बोले तुम क्या कर रहे हो? बोला कि अब ईश्वर से प्रार्थना कर रहा हूँ और मुझे आप में गॉड दिखाई दे रहा है। डॉक्टर को बोला कि I am just looking at God in your face and he is coming to operate me. बोला कि what God is telling to you, क्या आपको ईश्वर बोल रहा है? वो बोल रहा है कुछ नहीं, आधा घंटा के बाद आप एकदम ठीक हो जाएगा। बोला ऐसा बोला? बोला हाँ ऐसा ईश्वर ने बोला। और उसके बाद जब उसका ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन के बाद वो डॉक्टर जो कह रहे थे कि हाँ I am hundred percent sure that ninety nine percent is no hope, हाँ but it is a futile exercise to operate this body is in almost dead. और उसके बाद वो सर्वाइव किया। उसके बाद से उस डॉक्टर ने अपने ऑपरेशन थिएटर में गॉड की फोटो लगा दिया और डेली जाकर उनको पहले प्रणाम करता था कि मैं जा रहा हूँ, आप भी मेरे साथ आइए ऑपरेशन करने के लिए। तो it's it's depend upon that mentality and you have. और दूसरी बात ये सोचिए, आप एक बात सोचिए, आपका जन्म हुआ है, आप भगवान को नहीं मानते, विज्ञान को मानते हैं। विज्ञान के बाद प्रज्ञान है, हाँ, ज्ञान है, ज्ञान के बाद विज्ञान है और विज्ञान के बाद प्रज्ञान है। विज्ञान आपको मेटेरियलिस्टिक रिसर्च की बात तो बता देगा, लेकिन वो उसका रिसोर्स कहाँ है, कहाँ से वो डेराइव्ड हुआ है, वो तो प्रज्ञान ही बताएगा, वो अनुभूति बताएगी। तो अनुभूति विज्ञान कभी नहीं बताता है। अनुभूति जब तक नहीं होगी तब तक ज्ञान हो ही नहीं सकता। ज्ञान का कंप्लीट साइकिल है ज्ञान, विज्ञान और प्रज्ञान। आप दो ही लेवल में जाएंगे तो आप ज्ञानी कैसे होंगे? ज्ञान होने के लिए अनुभूति की भी आवश्यकता है, और वो जब अनुभूति होती है that is called the spiritualism. वो कोई पूजा पाठ का बात नहीं है, कोई धर्म का बात नहीं है, कोई किसी देवी देवता की बात नहीं। वो जो स्पिरिचुअलिज्म, जो विश्व की एक शक्ति है, जिस शक्ति से हम डेराइव्ड हो रहे हैं, जिस शक्ति ने हमको बचपन से लेके आज तक बढ़ने के लिए बताया, जिस शक्ति ने हमारे जन्म होने के पहले हमारे माँ के स्तन में, ब्रेस्ट में दूध की व्यवस्था कर दी, जिस शक्ति ने हमारे लिए पहले से खाने पीने की सारी व्यवस्था कर दी, हम कैसे कैसे जाएंगे, कैसे कैसे करेंगे, उसका सारा देखिए। आप एक बिल्डिंग बनाते हैं, एक बिल्डिंग जब बनाने के पहले आपको उसका मैप बनाना पड़ता है, उसका नक्शा पास कराना पड़ता है म्यूनिसिपैलिटी से, तब जाकर आपकी बिल्डिंग बनती है। आपको भगवान कोई भी आपको भेज रहा है इस धरती में, आपका ब्लूप्रिंट तो बना होगा, पूरा जीवन का नक्शा, आप उसी से च-, ये आपको नहीं मालूम है, इसलिए आपको लगता है कुछ नहीं है, हम कर रहे हैं। हम कुछ नहीं कर रहे हैं, वो सारा जो है वो एक्स्ट्रा एक्सटेरेस्ट्रियल फोर्स जो है वो कराता है और उसी से होता है, और दुनिया में कुछ नहीं है, नथिंग एल्स।